नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं पवन और आपका स्वागत है आपके अपने channel Pavan group of agriculture में। किसान भाइयों, आज आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं धान में लगने वाले प्रमुख कीट tana chedak के बारे में। किसान भाइयों, धान के क्षेत्रफल एवं उत्पादन की दृष्टि से भारत का स्थान विश्व में चीन के बाद दूसरा है। देश में इसका वार्षिक उत्पादन एक सौ चार दशमलव तीन दो मिलियन टन, औसत उत्पादन तेईस सौ नब्बे किलोग्राम प्रति हेक्टेयर है। धान की फसल में कीट व व्याधियों के प्रकोप से काफ़ी नुकसान होता है। कुछ व्याधियों तथा जीवाणुजनित झुलसा तथा ब्लास्ट रोग के अधिक प्रकोप के कारण फसल का उत्पादन लगभग 75% घट जाता है। तो किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं धान में लगने वाले कीट tana chedak के बारे में। किसान भाइयों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल बटन को दबाइए, जिससे हमारे नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय से मिलते रहें। किसान भाइयों, tana chedak कीट की वयस्क सुंडियाँ फसल को हानि पहुंचाती हैं। ये रेंग कर पौधे के निचले भाग पर पहुंच जाती हैं, फिर तने के निचले भाग में बेध कर तने में प्रवेश कर जाती हैं और उसे अंदर से खोखला कर देती हैं। इसके कारण तना सूख जाता है और खींचने पर आसानी से बाहर आ जाता है। आरंभ में पौधे की वानस्पतिक वृद्धि की अवस्था में आक्रमण होने पर डेड हार्ट या मृत गोब बनता है। बालियां निकलते समय आक्रमण होने पर दाने रहित सफ़ेद बालियां निकलती हैं, जिसे वाइट ईयर्स हे कहा जाता है। किसान भाइयों, बात करें तना बेधक कीट के बारे में, तो किसान भाइयों, इस कीट की सुंडियाँ ही हानिकारक होती हैं। पूरी विकसित सुंडी हल्के पीले शरीर वाली तथा नारंगी पीले सिर वाली होती हैं। मादा पतंगा के पंख पीले होते हैं तथा अगले दोनों पंखों के मध्य एक काला धब्बा होता है। इसके उदर के अंतिम सिरे पर पीले भूरे रंग के बालों का गुच्छा होता है। मादा द्वारा अंडे पत्तियों के अगले भाग की ऊपरी सतह पर झुंड में दिए जाते हैं। इसके आक्रमण के फलस्वरूप फसल की वानस्पतिक अवस्था में मृत गोब तथा बाद में प्रकोप होने पर सफ़ेद बाली बनती है। किसान भाइयों, बात करते हैं इसके रोकथाम की। तो किसान भाइयों, गर्मी की जुताई करनी चाहिए। रोपाई से पूर्व पौधे की ऊपरी पत्तियों को काट देना चाहिए। फंतुत उर्वरकों की मात्रा ही प्रयोग करनी चाहिए। किसान भाइयों, एक दशमलव पाँच लीटर नीम ऑयल प्रति हेक्टेयर की दर से 800 लीटर पानी में डालकर छिड़काव करना चाहिए। ज़्यादा प्रकोप होने पर किसान भाइयों, कीटनाशक का प्रयोग करना चाहिए, जिसमें क्लोरपायरीफॉस प्लस साइपरमेथ्रिन या प्रोफेनोफॉस प्लस साइपरमेथ्रिन कीटनाशक दवा का दो एम एल प्रति लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करना चाहिए, जिससे कि कीट आपके खेत से उनका प्रकोप खत्म हो जाए।